हरियाणा विधानसभा अध्यक्ष एवं पंचकुला भाजपा विधायक होने के नाते जिला पंचकुला में सड़कों की बुरी हालत है, लोग परेशान हैं। कालका में कहा विधायक प्रदीप चौधरी ने। कालका हलके से कांग्रेस विधायक प्रदीप चौधरी ने बुधवार को कहा कि हरियाणा विधानसभा स्पीकर पंचकुला के विधायक हैं और यहां के क्षेत्र वीआईपी होना चाहिए, लेकिन कालका हलका सहित जिले पंचकुला की सड़कों का काफ़ी बुरा हाल है, जिस कारण लोगों में और शहर के लोगों में मौजूदा सरकार के खिलाफ भारी रोष है। हालांकि सड़कों के बारे में उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला और विभाग के उच्च अधिकारियों को अवगत कराया जा चुका है, बावजूद उसके अभी तक सड़कों की ओर अभी तक किसी ने ध्यान नहीं दिया है। विकास कार्य रुके पड़े हैं। कालका विधायक प्रदीप चौधरी का आरोप है कि सरकार और मंत्री अपनी जिम्मेवारियों से भाग रहे हैं। 24 घंटे बिजली देने की सरकार के सारे दावे खोखले होते जा रहे हैं। बिजली के लंबे लंबे कट लग रहे हैं। बिजली के फॉल्ट और लाइनें ठीक करने के बजाय जरा सी हवा चलने पर बिजली के कट लगाने शुरू कर देते हैं, जबकि लोग बार बार शिकायतें करते हैं कि खराब मौसम के बाद धूप भी खिल जाती है, लेकिन लाइट फिर भी नहीं आती है। कालका पिंजौर में पेयजल सप्लाई का काफ़ी बुरा हाल है। 24 घंटे में मात्र 20 मिनट ही पानी की सप्लाई लोगों को दी जा रही है। लोगों में सरकार और विभाग के खिलाफ रोष है। पानी की यहाँ काफ़ी अरसा से समस्या गंभीर बनी हुई है। वहीं पंचायतों पर अलग से नियम ठोक कर उन्हें परेशान किया जा रहा है। विकास कार्यों को सरकार जानबूझकर लटका रही है। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि जिला पंचकुला की जनता मौजूदा सरकार से दुखी और परेशान हो चुकी है।